नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel पे। दोस्तों आज हम जानेंगे 50 KG DCP type extinguisher CO2 cartridge full specification के बारे में कि जो 50 किलोग्राम का ड्राई केमिकल टाइप जो एक्सटिंग्विशर होता है CO2 cartridge वाला, उसकी जेट रेंज कितनी होगी, कितने समय के अंदर वो खाली हो जाता है, उसका हाइड्रोलिक प्रेशर टेस्ट कितने केजी सेंटीमीटर स्क्वायर पे किया जाता है, ब्रेस्ट टेस्ट कितने केजी सेंटीमीटर स्क्वायर पे होता है, वर्किंग प्रेशर क्या होगा, थिकनेस और उसका डायमीटर कितना होता है और कौन से मेथड से ये आग को बुझाता है। तो इसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो उससे पहले चैनल पर नए हैं तो एक बार सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं अपने टॉपिक की तरफ। सबसे पहले आती है कैपेसिटी यानी कि क्षमता। तो कैपेसिटी जो होगी क्षमता वो कितनी, 50 किलोग्राम। ड्राई केमिकल पाउडर जो एक्सटिंग्विशर होता है उसकी क्षमता 50 किलोग्राम होगी। उसके बाद में उसकी जेट रेंज, जेट रेंज उसकी जेट रेंज होती है 8 से 10 मीटर, 10 मीटर यानी कि जो ड्राई केमिकल पाउडर होता है उसको कम से कम 8 और अधिक से अधिक 10 मीटर तक वो फेंकने में सक्षम है। तो जेट रेंज जो होगी 8 से 10 मीटर। उसके बाद में डिस्चार्ज टाइम, खाली कितने समय में होता है, डिस्चार्ज टाइम ये लगभग 40 से 45 सेकंड के अंदर खाली हो जाता है पूर्ण रूप से। जो 50 किलोग्राम का ड्राई केमिकल जो पाउडर होता है वो। उसके बाद में इसके के अंदर जो पाउडर भरा जाता है वो कौन सा होगा, जो केमिकल होगा वो होगा एम ए पी यानी कि मोनो अमोनिया फॉस्फेट, इसे ड्राई केमिकल पाउडर के अंदर भरा जाता है। मोनो अमोनिया फॉस्फेट जो पाउडर है वो इसके अंदर भरते हैं।
जो कि आग को अच्छे तरीके से बुझाने में सक्षम है। फिर इसके बाद में आती है minimum discharge quantity. Minimum discharge quantity, तो मिनिमम डिस्चार्ज क्वांटिटी होती है इसकी 85%, यानी कि जब इसको आग के ऊपर चलाया जाता है तो पिचासी परसेंट, एटी फाइव परसेंट इसके अंदर जो मोनो अमोनिया फास्फेट पाउडर होता है वो बाहर की तरफ निकल जाता है और 15% जो पाउडर है वो इसके अंदर शेष रहता है, बचता है। फिर इसके बाद में आती है इसका hydraulic test, hydraulic pressure test. इसका हाइड्रोलिक प्रेशर टेस्ट किया जाता है 30 केजी सेंटीमीटर स्क्वायर के ऊपर। 30 केजी सेंटीमीटर स्क्वायर के ऊपर इसका हाइड्रोलिक टेस्ट किया जाता है। फिर ब्रश टेस्ट, ब्रश टेस्ट जो होगा वो होगा 35 केजी सेंटीमीटर स्क्वायर के ऊपर, यानी कि 35 केजी सेंटीमीटर स्क्वायर के ऊपर इसका ब्रश टेस्ट करके देखा जाता है। जो 50 केजी ड्राई केमिकल पाउडर होता है उसका। फिर आती है इसकी वर्किंग प्रेशर। वर्किंग प्रेशर, इसका जो वर्किंग प्रेशर जो होगा वो होता है 15 केजी सेंटीमीटर स्क्वायर के ऊपर, वर्किंग प्रेशर। फिर इसके बाद में आती है CO2 cartridge. CO2 cartridge यानी कि जो CO2 gas भरी होती है वो कितनी होगी, तो इसके अंदर जो 50 केजी ड्राई केमिकल पाउडर होता है उसमें जो CO2 gas है उसके लिए एक छोटा सा अलग से एक सिलेंडर होता है उसी के साथ में, और उसी के साथ उसका कनेक्शन किया जाता है 50 केजी ड्राई केमिकल पाउडर का, और उसके अंदर CO2 gas भरी होती है। तो उसके लिए जो CO2 gas का सिलेंडर होगा उसमें आवश्यकता के अनुसार हम CO2 gas भरते हैं। 50 केजी के लिए जितनी आवश्यकता होगी उतनी हम भरेंगे, 60 के लिए होगी अलग से भरेंगे, 75 पिचहत्तर के लिए होगी तो अलग से हमें भरते हैं। तो इसलिए जितनी आवश्यकता होती है उतनी इसके अंदर CO2 gas हमें अलग से एक सिलेंडर होता है उसके अंदर स्टोर करके रखते हैं।
जब भी इस ड्राई केमिकल पाउडर एक्सटिंग्विशर को चलाया जाता है तो उस दौरान हो सकती है कि जो आग है वो छोटी है और 25 केजी ड्राई केमिकल पाउडर ही बाहर निकले, 25 उसके अंदर सेफ रह जाता है। तो उस दौरान हमें दूसरी जो CO2 जो सिलेंडर होता है जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड स्टोर करके हम रखते हैं, तो उसी को सिर्फ चेंज करना होगा। बाकी जो पाउडर उसके अंदर 25 केजी बचा हुआ है दोबारा से हम उसका दोबारा से दूसरी जो फायर होगी उसके ऊपर यूज ले सकते हैं। तो ये एक अलग से सिलेंडर होता है, उसके अंदर स्टोर करके रखते हैं आवश्यकता के अनुसार। फिर इसके बाद में आती है इसकी थिकनेस, एक्सटिंग्विशर की थिकनेस, किस एक्सटिंग्विशर की मोटाई कितनी होगी। तो इसकी मोटाई होती है 1.7 से 1.8 mm तक। फिर इसके बाद में आता है डायामीटर, उसके बाद में डायामीटर, डायामीटर जो होगा वो होता है इसका 350 प्लस माइनस 5 mm। जो डाया जो होता है उस एक्सटिंग्विशर का वो 350 प्लस माइनस 5 mm, या तो 5 कम हो सकता है यानी कि 345, या फिर 5 अधिक हो सकता है 355 तक ये इसका एक्सटिंग्विशर का जो डाया है वो हो सकता है। फिर कौन से मेथड से यह आग को बुझाता है, कौन से मेथड के माध्यम से यह आग को बुझाता है, तो ये कूलिंग और समुद्रिंग मेथड के माध्यम से आग को बुझाता है। कूलिंग एंड समुद्रिंग जो मेथड होता है उसके माध्यम से जो ड्राई केमिकल पाउडर होता है वो आग को बुझाने का काम करता है। यह है अपना जो 50 केजी ड्राई केमिकल जो पाउडर होता है CO2 cartridge, उसका फुल स्पेसिफिकेशन। कैपेसिटी होगी 50 किलोग्राम, जेट रेंज होगी 8 से 10 मीटर इसकी। उसके बाद में डिस्चार्ज जो टाइम है 40 से 45 सेकंड के अंदर ये खाली हो जाता है। केमिकल जो होगा मोनो अमोनिया फॉस्फेट जो पाउडर है वो भरा जाता है। मिनिमम डिस्चार्ज क्वांटिटी 85%, 85% ये खाली हो जाएगा। 15% इसके अंदर जो पाउडर है वो शेष रहेगा। हाइड्रोलिक प्रेशर टेस्ट 30 केजी सेंटीमीटर स्क्वायर के ऊपर, ब्रश टेस्ट 35 35 केजी सेंटीमीटर स्क्वायर पर करते हैं। साथ ही इसका वर्किंग जो प्रेशर है वो 15 केजी सेंटीमीटर स्क्वायर होगा और इसके अंदर जो CO2 gas है वो एक CO2 cylinder के अंदर स्टोर करके रखते हैं आवश्यकता के अनुसार।
फिर एक्सटिंग्विशर जो है उसकी थिकनेस, एक्सटिंग्विशर जो है उसकी थिकनेस होगी 1.7 से 1.8 थिकनेस, थिकनेस जो होगी 1.7 से 1.8 और उसका डायमीटर होता है 350 प्लस माइनस 5 एमएम। फिर कौन से मेथड से ये आग को बुझाता है? तो कूलिंग और समुद्रिंग मेथड के माध्यम से जो ड्राई केमिकल पाउडर होता है 50 केजी, वो आग को बुझाने का काम करता है। तो ये था full specification dry chemical powder 50 KG. तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक आती रहेगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।